शुर्दाष जी ने खृष्ण की बाल लिलां का बहुत ही सुंदर वरृणन किया है और सूर्दाष जी से पहले किसी भी हिंदी कवी ने कृष्ण की बाल लिलां का ऐसा अनूठा वरृणन प्रस्तुप नहीं किया इस पाठ का उदेश्य है बाल-मन की कलपनाओं से अवगत करवाना, भेद भाव नहीं करने का संधेश देना, बच्चों के प्रति सजग रहने का संधेश देना, और बच्चों की अठखेलियों की जानकरी देना, यानि कि बच्चे जो बच्चपन में शरारती करते हैं उनकी के बारे में जानकरी देना तो सूर्दास जी लिखते हैं हरी अपने आंगन कचुगावत तनक तनक चर्णनिसो नाचत मनही मनही रिजावत अर्थात श्री क्रिश्न अपने आंगन में घर के आंगन में कुछ गा रहे हैं वे अपने ननहे ननहे चर्णों से नाचते हैं और अपने आप अपने हिच्चत को अनंदित कर रहे हैं वह अपने ही मन में बहुत खुश हो रहे हैं बाह उठाई काजरी धोरी, गयनी, टेरी बुलावत, कब हुग बाबा नंद पुकारत, कब हुग घर में आवत कभी वह दोनों हाथ उठाकर कजरी धोरी आदी नामों से गायों को पुकार कर बुलाते हैं इनकी कजरी और धोरी गाईयों का नाम रखा हुए उन्होंने और गाईयों को बुलाते हैं, कभी नंद बाबा को पुकारते हैं, और कभी घर के भीतर चले जाते हैं माखन तनक आपने कर ले, तनक बदन में नावत, कभी वह अपने हाथ में थोड़ा सा मक्खन लेकर अपने छोटे से मुख में डालते हैं, और कभी खंबे में अपना प्रतिबिम्ब देखकर और उसे अन्य बालक समझ कर मक्खन लेकर उसे खिलाते हैं दूरी देखती जसूमती एह लेला, हर्ष अनंद बढ़ावत, सूर स्याम के बाल चरित, नित नित ही देखत भावत तो क्रिश्न की यह सब बाल लिलाएं यह शोदाची छिप कर देख रही हैं और वे मन ही मन में बहुत खुश हो रही हैं और सूर दास जी इसी के उपर कहते हैं कि शाम सुन्दर के बाल चरित, निते निते देखने में रूची कर लगते हैं इनकी जो श्री क्रिश्न जी बाल लिलाएं करते हैं उन्हें देख कर मन बहुत खुश होता है अब सूर दास जी का दूसरा पद जिसमें क्रिश्न जी गुसा हो जाते हैं अपने सखाओं से खेलते समय उसी पद का वर्नन श्री क्रिश्न ने सूर दास जी ने बहुत ही सुन्दर धंसे किया है खेलत मो को हुकाको गुसया हरी हारे जीते श्रीदामा बर्बस ही कत करत रिसया जब एक बार श्री क्रिश्न जी खेल में रूस जाते हैं वे रूट जाते हैं तब उनके सखा कहते हैं कि कि श्याम, खेलने में कौन किसका स्वामी है, तुम हार गए हो तो और श्रीदामा जीत गए है, फिर जूर्ट मुट जगड़ा क्यों करते हो, जाती पांती हमते बढ़ नाही बसत तुम्हारी श्या, अती अधिकार जनावत यातें, जातें अधिक तुम्हारी गईया, वह कहते हैं कि जाती पाती का भेद हमारे सामने नहीं चलेगा, हम तुम्हारी चाया के नीचे बसते भी नहीं हैं, और हम तुम्हारे उपर अधिकार नहीं समझते, अगर तुम इसी अधिकार से हमारे साथ रूट जाते हो कि तुम्हारी गईयां जादा हैं, तो वह तुम्हारे अपने पास हैं, और इसमें खेल खेल में ऐसा जाती पाती का भेद तुम्हें नहीं करना चाहिए रूहिट करे तासों को खेले रहे बैठी जहें सब गवईया सूर्दास प्रभू खेलियोई चाहत दाव कर दियो करी नंद दुहया तभी सखा कहते हैं कि तुम्हारे पास अधिक गाएं हैं इसलिए तुम रूठने रूठाने का काम करते हो और ऐसे रूठने रूठाने वाले के साथ कोन खेलेगा सब साथी जहां तहां खेल चोड़कर बैठ गए सूर्दास जी कहते हैं कि मेरे स्वामी यनकी श्रीक्रिष्ण जी तो पहले से ही खेलना चाहते थे इसलिए नंद बाबा की शपत खाकर कहते हैं कि मैं आगे से जगड़ा नहीं करूँगा और वह खेलने के लिए सबको मना लेते हैं अब सूर्दास जी अपने तीसरे पद में श्रीक्रिष्ण जब थोड़ा घुटनों के बल चलते हैं और मुख से कुछ थोड़ा थोड़ा बोलने लगते हैं जैसे छोटे बच्चे बोलते हैं वैसे ही श्रीक्रिष्ण मुख से थोड़ा बोलने लगते हैं उस पत का वर्नन सूर्दास्टी ने बड़े ही सुन्दर धंग से किया है कहन लगे मोहन भाईया भाईया मैया मैया नंद महर सों बाबा बाबा अरू हलदर सों भाईया सूर्धास जी कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण बाल रूप में मैया बाबा और भाईया कहने लगे हैं अपनी माता को मैया और नंद बाबा को बाबा बाबा और हलदर येनकी बलराम को भाईया कहकर पुकारने लगे हैं और अब वह है इतना ही नहीं वह है अब बहुत नटकट यहन की शरार्ती हो गए हैं, और तभी ये शोधा भी उन्हें उन्ची होकर दूर्द से कनहिया कनहिया कहकर बुलाती है उंची चड़ी चड़ी कहत जशोदा लैले नाम कनहया दूरी खेलन जनी जाहू ललारे मारेगी काहू की गईया क्रिशन की बाल लिलाओं का देखकर मैया ये शोदा भी उन्हें दूर से ही नाम ले लेकर पुकारती हैं और कहती हैं कि लला गाये तुझे मारेगी गोपी ग्वाल करत को तुहल घरघर बजट बधाया सूर्दास प्रभु तुम्रे दरस को चर्नन की बली जईया तो सूर्दास जी कहते हैं कि गोपियों व्यग्वालों को श्रीकृष्ण की लिलाएं देखकर बहुत ही सर्प्राइज होता है श्रीकृष्ण अभी छोटे ही हैं और लिलाएं भी उनकी बहुत अनोखी हैं इन लिलाओं को देखकर ही सब लोग बधायां दे रहे हैं सूर्दास जी कहते हैं कि हे प्रभु आपके इस रूप के चर्नों की मैं बलिहारी जाता हूँ अपने अगले पद में सूर्दास जी ने कृष्ण की उन लिलाओं का वर्नन किया है जब श्रीकृष्ण बलराम को की शिकायत मैया ये शोदा से करते हैं कि वह मुझे बहुत यह कहकर चिडाते हैं कि मैं उनका बेटा नहीं हूँ मैया मोही दाओ बहुत की जायो मौसों कहत मोल को लेनों तू जसूमती कब जायो तो इस पद में श्रीकृष्ण अपनी मैया से बलराम की शिकायत करते हैं कि मैया मुझे दाओ भाईया बहुत चुराते हैं मुझसे कहते हैं कि तू मोल का लिया हुआ है ये शोदा मैया ने तुम्हे जन्म नहीं दिया कहा करों इहीर इसके मारे खेलन हो नहीं जात पुनी-पुनी कहत कौन है माता कौन है तेरो दाओ ताओ तो श्रीकृष्ण जी कहते हैं कि क्या करूं मैं इसी क्रोध के मारे खेलने नहीं जाता वे बार-बार कहते हैं कि तेरी माता कौन है तेरे पिता कौन है गोरे नंद जसोदा गोरी तूकत स्यामल गात चुटकी देदे ग्वाल नचावत हंसत सबे मुसुकात तो कृष्ण कहते हैं कि बलराम जी मुझे से कहते हैं कि तू सामला कैसे है नंद बाबा तो गोरे है और य प्रिश्न के मुख से ऐसी ऐसी बातें सुनकर ये शोदा मैया उन्हें डाटती है और मन ही मन खुश होती है तब राम तो जन्म से ही चुगल खोर है वह जन्म से धूर्थ है और मुझे गोधनियन की गायों की शपत मैं ही तुम्हारी माता हूँ और तुम ही मेरे पूत्र हो सिखवत चलत जशोदा मैया अर बराई करी पानी गहावत डगमगाई धर नी धर पईया कब हूं को सुन्दर बदन विलोकती और आनंद भरी लेत बलाईया कब हूं को कुल देवता मनावती चिरन जी वहू मेरो कुवर कनहया इस पद में माता ही शोदा श्री कृष्ण को चलना सिखाती है और जब वे लड़ खड़ाने लगते हैं तब उसके हाथों में अपना हाथ पकड़ा देती हैं डग बगाते चर्ण वे प्रिथी पर रखते हैं कभी उनका सुंदर मुख देखकर माता का हिर्दे आनंद से पूर्ण हो जाता है और वे बलाईया लेती हैं कभी वह कुल देवता को मनाने लगती हैं कि मेरा कुवर कनहाई चिरन जीवी हो कभी पुकार कर बलराम को बुलाती हैं और कहती हैं कभी बलराम जी को बुलाती है और कहती हैं कि दोनों भाई इसी आंगन में मेरे साथ खेलो सूर्दास जी कहते हैं कि मेरे स्वामी की यह लिला इस लिला ने श्री नंदर राय जी का प्रताप और वैभव अत्यंत बढ़ा दिया है थैंक यू